इस समय आईए हम परीक्षा और जय इस उब्देश शिर्षक के साथ परमेशुर के वच्चन का साज़ा करें। जब हम सोचें कि प्रिथ्वी पर पाप और अपराद कैसे शुरू हुएं तब हम समझ सकते हैं कि हम तब सब से अधिक पाप करते हैं जब हम परीक्षा और प्रलोभनों पर जय पाने में आकाम होते हैं। परीक्षा और प्रलोभन हमारे विश्वास के जीवन में काफी महतपून मामले हैं। स्योन की संतान की रूप में सभी परीक्षाव पर जय पाने के लिए हमारा विश्वास काफी मजबूत होना चाहिए। आए हम मत्य अध्याइच्छे पर एक नजर डालें। मत्य अध्याइच्छे पदार्ट में लिखा हैं। इसलिए तुम उनके समा नव बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम्हारी क्या-क्या आवशक्ता है। अता तुम इस रिती से प्राथना किया करो। हे हमारे पिता, तु जो स्वर्ग में हैं। तेरा नाम पवित्र माना जाएं, तेरा राच जाएं। तेरी इच्छा जैसी स्वर्ग में फूरी होती हैं, वैसे प्रित्वी पर भी हो। हमारी दिन भर की रोटी आज हमें दे। और जिस प्रकार हमने अपने अपराथियों को क्षमा किया हैं। वैसे ही तू भी हमारे अपराथों को क्षमा कर। फिर उन्होंने क्या कहा। इशू 2000 वर्ष पहले प्रित्वी पर आये। और परमेशुर के लोगों को सिखाया कि कैसे प्राथना करनी है। प्राथना में ये अभिव्यक्ति हैं। हमें परिक्षा में नला। और हमें परिक्षा में नला परन्तु बुराई से बचा क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही है। परिक्षा में गिरने का मतलब क्या है। क्या उसका मतलब ये है कि हम परिक्षाओं पर चैपाते हैं या नहीं पाते। उसका मतलब है कि हम चैपाने में नाकाम होते हैं। जब हम शेतान की सभी प्रकार की योजनाओं के प्रलूफन में गिर जाते हैं और उन पर चैपाने में नाकाम होते हैं, तब अंत में हम शेतान के दास बनेंगे। हम शेतान के द्वारा घसिटे जाएंगे और पापू में भटकते रहेंगे। इस पीच हमारे मन में अनादी अनंतकाल का ज्ञान होता है। तो हम कभी-कभी आश्चर्य करते हैं क्या होगा यदि में उथार नहीं पासकता या क्या होगा यदि में सोर्व में नहीं जा सकता क्योंकि हम पाप में गिर सकते हैं तो ईश्व ने हमें प्रात्रा में इन शब्दों को निश्चिक करने को सिखाया कि हमें परिक्षा में नला और हमें परिक्षा में नला परंतु बुराई से बचा क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं। सभी लोगों परिक्षा में गिरने का मतलब हैं। परिक्षा में पास होने में नाकाम होना। जब आप चंगल में इज्रालियों के इतिहास को याद करें, जो दूध और मधू पहते कनान में प्रवेश्ट नहीं कर सके। क्यूंकि वे परिक्षा पर जई पाने में नाकाम हुएं। तो हमें अवश्य ही सभी परिक्षाओं पर जई पाना चाहिए। परिक्षाओं पर जई पाने का हमारे लिए सबसे महधपूर्ण कारक विश्वास हैं। जैसे पहला पत्रस की पुष्टक में लिखा हैं अन्तिम्यूग में शेतान, करजने वाली सिंग के समान, इस खोज में रहता है कि किसको फार खाए। चारों और खूमते हुए, यदि वो किसी कमजोर विश्वास वाले को देखें, तो वो उससे परिक्षा में ले जाता हैं। उस समय हमें कैसे उससे रोकना चाहिए। बाइबल केरती है, विश्वास में ध्रिड होकर उसका सामना करो। शेतान का सामना करने के लिए, जो हमें परिक्षा में डालने की कोशिश करता है। हमें किसी और चीज से अधिक विश्वास की जरुवत है। आईए हम देखें कि कैसे ईश्व और अबराहम ने परिक्षाओ पर चैप राप्त की। पहले आईए हम देखे कि कैसे इशु ने परिक्षाव पर चय पाई मतिय अध्याइचार पदेख तब आत्मा इशु को जंगल में ले गया ताकि इबलिस से उसकी परिक्षा हो वो 40 तिन और 40 रात निराहार रहा तब उसे भूख लगे तब परखने वाले ने पास आकर उससे कहा यदि तू परमेशुर का पूत्र है तो कह दे कि ये पत्थर रूटिया बन जाए इशु ने उतर दिया लिखा है मनुश्य केवल रूटि ही से नहीं परन्तु हर एक वजन से जो परमेशुर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा यह तब हुआ जब इशु ने 40 दिन और 40 रात उपवास किया था भले ही हम सिर्फ एक दिन के लिए उपवास करे तो भूख को सेहन करना कठीन है लेकिन इशु ने 40 दिनों के लिए उपवास किया था यह अत्यधिक दर्थ भरा होगा उस समय शेतान इशु के पास आया और उनकी परिक्षा ले यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो कह दे कि यह पत्थर रोटिया बन जाए जब इशु को पर खा गया था तब उन्होंने जवाब दिया मनुश्य के वल रोटी ही से नहीं परंतु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा जब शेतान ने शारीक भोजन के बारे में बात की तब इशु ने जवाब दिया कि हमें परमेश्वर के वचन के भोजन से जीवित रहना चाहिए इशु के लिए पथरों को रोटिया बनाना बहुत आसान था परंतु उन्होंने आसान चीज के बजाए सही चीज को चुना उस समय भी जब वह भारी दर्द में थे उन्होंने हमें सही मार्ग पर जाने के लिए सिखाया ताकि हम अपना विश्वास बनाए रख सकें इश्व ने जवाब दिया मनुशे केवल रोटी ही से नहीं परंतु हर एक वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा आए हम आयत पांच देखें तब इबलिस उसे पवित्र नगर में ले गया और मंदिर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो अपने आपको नीचे गिरा दे चूंकि लिखा है वो तेरे विशे में अपने सुर्कदूतों को आग्या देगा और वे तुझे हाथो हाथ उठा लेंगे कहीं ऐसा नहों कि तेरे पाओं में पत्थर से ठेश लगे इश्व ने उससे कहा यो भी लिखा है तू प्रभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न कर फिर इबलिस उसे एक बहुत उंचे पहाड पर ले गया और सारे जगत के राज्य और उसका वेभब दिखा कर उससे कहा यदि तू गिर कर मुझे प्रणाम करे तो मैं ये सब कुछ तुझे दे दूँगा तब इश्व ने उससे कहा हे शेतान दूर हो जा क्योंकि लिखा है तू प्रभू अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर तब शेतान उसके पास से चला गया और देखो सुर्ग दूत आकर उसकी सेवा करने लगे ये शुने किस चीज से शेतान को हराया बरमेश्वर के वचन से उस समय भी जब वो अत्याथिक भूख और दर्द के दुख में थे उन्होंने शारिरिक मुश्किलों और दर्द को दूर करने का आसान मार्क नहीं चुना कुछ सोच सकते हैं शेतान को एक बार प्रणाम करके सारे जगत की महिमा और वेभभ प्राप्त करना क्या बैतर नहीं है लेकिन यह उनके प्रित्वी पर आने के उदेश्य से मेल नहीं खाता यह मानब चाती को बचाने का तरीका नहीं था येशु ने आसान मार्क के बजाए सही मार्क को चुनने का नमुना दिखाया ताकि हम भी उनका पालन करे और अपने जीवन में सही चुनाव करे येशु को किराने के लिए शेतान ने रोटी से उनकी परिक्षा लिए जब वह भूखे थे और चमतकार का कार्यक करने को कहा जगत के सारे राज्य और उनका वेभब दिखा कर शेतान ने कहा गिर कर मुझे प्रणाम कर तो मैं हैं सब तुझे दूँगा लेकिन येशु पिल्कुल नहीं हिच किचाए जब एक मनुष्य कुछ दिनों के लिए न सोय या न खाय तब वो साधरन स्थिती में नहीं हो सकता 40 दिनों के उपवास के बाद सभी दुख और कठी नायों के भावचुद इशु ने सत्य का मार्ग चुना और सत्य के मार्ग में हमारा नेद्रित वकिया फिर चाहे हमारे सामने कोई परिक्षा और प्रलोभन चुना आए हमें भी हिच किचाना नहीं चाहिए लेकिन उसके बज़ाए हमें सोचना चाहिए परमेशोर ने हमें क्या सिखाया चुनने का हमारे लिए सही मार्ग क्या है ताकि हम हमेशा सही और उचित मार्ग चुने और जय प्राप्त करें शेतान ने इशु की परतमान भूख और मुश्किलों पर ध्यान दिया उसने उस थिती का उप्योग किया जब मनुश्य के लिए सही मन रखना मुश्किल है उसने विभिन्न परिख्षाव से इशु के सबसे कम जोर भाग पर हमला किया लेकिन इशु बिलकुल नहीं हिच किचाये इशु शरीर में थे इसलिए वो हमारे ही समान स्थिती में थे अध्याथिक भूख में वो भ्रमित हो सकते थे अलाकि उन तीन परिख्षाव में येशु ने शारिरी चीजों के लिए थोड़ा सा भी नहीं जुके उन्होंने सही चुनाव किये ताकि हम भविश्य की अनंत महिमा पर विश्वास रख सके जो परमेशुर हमें देंगे उनके सभी चुनाव सही थे चुकि वे सभी सही थे तो शेतान और अधिक उनकी परिख्षा नहीं ले सका शेतान ने सबसे मुश्किल स्थिती में इश्व को सबसे मुश्किल परिक्षाए दी लेकिन इश्व थोड़ा सा भी नहीं डगमगाए उन्होंने विश्वास से परमेशुर के वचनों से शेतान का विरूध किया और इश्व ने शेतान को सही चीजे करने को कहा तब शेतान और अथिक खड़े नहीं रह सका और उन्हें छोड़कर चला गया और सुर्ग दूद आकर इश्व की सेवा करने लगे आईए हम योभी देखें कि उत्पत्ति अध्याए 22 में अबराहम किस परिक्षा से गुजरा और वो कैसे उन पर चैपा सका आयत एक में लिखा है इन बातों के पश्चात ऐसा हुआ कि परमेश्वर ने इबराहम से यह केकर उसकी परिक्षा की हे इबराहम उसने कहा देख मैं यहाँ हूँ उसने कहा अपने पुत्र को अर्थाद अपने एक लोते पुत्र इसाथ को जिससे तू प्रेम रखता है संग लेकर मोरिया देश में चला जा और वहाँ उसको एक पाहाड के उपर जो मैं तुझे बताऊंगा होम बली करके चढ़ा यह अबराहम को दी गई परिक्षा थी यह समस्या थी जो उसे सूलचानी थी जब वह सो वर्स की आयू का था तब उसे इजहाख मिला था लेकिन परमेशुर ने उसे मोरिया में पाहड पर ले जाकर उसे होम बली करके चढ़ाने को कहा जो अबराहम के लिए सबसे मुश्किल परिक्षा थी अपने जीवन में वह सबसे मुश्किल समस्या से मिला जा वो हो उसमें पास होगा या नहीं यदि लोगों को ऐसी स्थिति में डाला जाएं तो उन में से बहुत से नाकाम होंगे आईए हम वचन तीन में देखें कि अबराहम ने कैसे समस्या को सुलचाया अतहाँ अबराहम सबेरे तड़के उठा और अपने गधे पर काठी कसकर अपने दो सेवक और अपने पुत्रे इसाग को संग लिया और होम बली के लिए लगडी चीर ले तब निकल कर उस थान की और चला जिसकी चरचाप परमेशुर ने उससे की थी तीसरे दिन अबराहम ने आखे उठा कर उस थान को धूर से देखा और उसने अपने सेवकों से कहा कधे के पास यही ठेरे रहों यह लड़का और मैं वहां तक जाकर और तंडवत करके फिर तुम्हारे पास लोट आएंगे तब अबराहम ने होम बली की लगड़ी ले अपने पुत्र इसाग पर ला दी और आग और छोरी को अपने हाथ में लिया और वे दोनों एक साथ चल पड़े इसाग ने अपने पिता अबराहम से कहा है मेरे पिता उसने कहा है मेरे पुत्र क्या बात है उसने कहा, देख, आग और लकडी तो हैं, पर होम बली के लिए भेड कहा हैं। अबराहम ने कहा, है मेरे पुत्र, परमेशुर होम बली की भेड का उपाई आप ही करेगा। और वे दोनों संग-संग आगे चलते गए, जब वे उस थान को जिसे परमेशुर ने उसको बताय था पहुँचे, तब अबराहम ने वहाँ वेदी बना कर लकडी को चुन-चुन कर रखा, और अपने पुत्र इसहाग को बांध कर वेदी पर की लकडी के उपर रख दिया। अबराहम ने जाके उस मेढ़े को लिया और अपने पुत्र के इस्थान पर उसे होम बली करके चढ़ाया। यहाँ अबराहम ने परिक्षा का सामना किया, लेकिन जब परमेशोर ने कहा, यह करो, तब अबराहम ने किसी और के साथ इस मामले पर चर्चा नहीं की, लेकिन उसने सरलता से समस्या को सुलचाया। अबराहम अपने पुत्र इस्थाक को बोरिया में एक पाहड पर ले गया, जहां परमेशोर ने उससे कहा था। उससे अपने सोव वर्ष की आयू में पुत्र मिला था। उसके लिए कितना भहमुल्य होगा। एसे भहमुल्य बेटे ने उससे पूछा, पिता देख आग और लकडी तो हैं, पर होम बली के लिए फेड कहा हैं। अबराहम नहीं कह सका, तुम परमेशोर के लिए होम बली हो। इसलिए उसने कहा, हे मेरे पुत्र, परमेशोर होम बली की फेड का उपाई, आप ही करेगा। क्या आप कल्प ना कर सकते हैं, कि अपने पुत्र को पाहड पर ले जाते हुए अबराहम को कैसा लगा होगा, उस उसने अपने पुत्र को बांध दिया और उसे होम बली के रूप में बली करने के लिए वेदी पर रखा। उस समय सुर्ख से सुर्गदूत की आवाज सुनाई दी। अपने एक लोते पुत्र इसाग पर हाथ ना बढ़ा। परमेशोर ने अबराहम को प्रतिग्या दी कि उ वन्ष आकाश में तारागण जितने अंगिनत होंगे। लेकिन क्या होता यदि इसाग मर जाता उसके पास कोई वन्ष नच नहीं होते। मनुशों के विचार से हम सोच सकते हैं कि परमेशोर की यह प्रतिग्या पूरी नहीं हो सकती। कि उसके वन्ष आकाश के तारागण जितने अंगिनत होंगे। लेकिन परमेशोर ने आबराहम को वहां रोका। मैंने तुम्हें यह इसलिए नहीं कहा कि मुझे बलिदान चाहिए लेकिन इसलिए कहा क्योंकि मैं तुम्हारा विश्वास देखना चाहता था। जब आबराहम ने उसके सुन्दर विश्वास को साबित किया तब वो सभी परिक्षाओं में पास हो गया। ईश्व ने भी मुझकिलों के बावजुद सभी परिक्षाओं को पास किया। तब शेतान उनके पास से चला गया और सुर्गदूत उनके पास आये। हमने बाइबल में इन शांदार जई की बातों की पुस्टी क आये हम बाइबल में कुछ और द्रिशों को देखें जो हमें परिक्षाओं के बारे में सिक्षाए देते हैं। तेरे समुखो, तेरी आखे न्याई पर लगी रहें। तुने मेरे रिदे को जाचा हैं। तुने रात को मुझे देखा हैं। तुने मुझे परखा परंतु कुछ भी खोटा पन नहीं पाया। मैंने ठान डिया हैं कि मेरे मुह से अब राथ की बात नहीं निकलेगी। पानवी कामों में, मैं तेरे मुह के वचन के द्वारा, क्रूरों की सी चाल से अपने को बचाय रहा, मेरे पाउं तेरे पथों में स्थिर रहे, फिसले नहीं, हे इश्वर, मैंने तुझ से प्रात्ना की है, क्यूंकि तुम मुझे उत्तर देगा, अपना कान मेरी और लगा कर मेरी विनिती सुन ले, यहां, यह कहता है, मेरे पाउं तेरे पथों में स्थिर रहे, जब उसके पाउं तो पथों में स्थिर रहना संभव है, और फिसले नहीं, जैसे आयत तीन कहता है, तुने मेरे रिदय को चाचा है, मेरे पाउं तेरे पथों में स्थिर रहे, फिसले दाउड ने परमेश्वर से यो उच्छुक प्राथना की आईए हम भजन संगीता अध्याई 26 पद्दो पर एक नजर डाले है यहोवा मुझको चांच और परख मेरे मन और रिदेव को परख दूसरे शब्दों में उसने परमेश्वर को उससे निर्मल करने को कहा जब परमेश्वर द्वारा हमारी परिक्षा होती हैं तो यह आखिरकार हमें निर्मल करने की परमेश्वर की प्रक्रिया है इसलिए परिक्षा का मतलब शुधि करण है इसलिए धाउड ने कहा है यहोवा मुझको चांच और परख मेरे मन और रिदे को परख क्योंकि तेरी करुणा तो मेरी आँखों के सामने है और मैं तेरे सत्यमार्ग पर चलता रहा हूँ मैंने कब में चाल चलने वालों के संग नहीं बेठा और ना मैं कप्टियों के साथ कहीं जाऊंगा दाउद ने परमेशुर को उसकी परिक्षा लेने उसे निर्मल करने और सभी परिक्षाओं में उसे चलाने को कहा मेरे मन को चाच मेरी परिक्षा ले कि क्या मैं सुर के राज्य के और जा रहा हूँ या नही क्या मैं सांचारिक ठीजों में लुप तो हूँ या नही इस तरहा भजन संगीता 26 में दाउट ने परमेशुर को उसकी परिक्षा लेने को कहा। बाइबल हमसे कहती है कि हमें दर्द फरे परिक्षन पर जिससे हम गुजर रहे हैं चकित नहीं होना चाहिए। बलकि हमें ऐसी स्थिती में विश्वास के कारकों को खोजना चाहिए। आईए हम पहला पत्रस अध्याए 4.12 पर जाएं। एप्रियों, जो दुख रूपी अगनी तुम्हारे परखने के लिए तुम में भड़गी हैं, इससे यह समझ कर अचंभा न करो कि कोई अनोखी बात तुम पर बीद रही है। निर्मल होने की प्रक्रिया में हर कोई अबराहम के समान और ईश्व के समान परिक्षा का सामना कर सकता है। तब इस बात से चकित न होने की कोई अनोखी बात तुम पर बीद रही है। आयत तेरह पर जैसे जैसे मस्या के दुखों में सभागी होते हों, आनद करो जिससे उसकी महिमा के प्रगट होते समय भी तुम आनदित और मगन हो। फिर यदि मस्या के नाम के लिए तुम्हारी निंदा की जाती है, तो तुम धन्य हो। क्योंकि महिमा का आत्मा, जो पर्वेशुर का आत्मा है, तुम पर छाया करता है। जैसे आप यहां देखते हैं, हमें निर्मल करने के लिए दर्द भरे परिक्षन होंगे। मैं तुर पुनबाद उस स्थिति को स्विकारने का हमारा सोभाव है। एक बार आप विश्वास से सभी स्थितियों को स्विकार करें। यह सोचें, चुम परमेशुर ने मेरे परिवार में मुझें, मेरे संगठन या इस परिश्थिति में यह चीजें होने दी, तो आप आभारी होने की चीजें और उसमें से विश्वास के कारको को खोज सकेंगे। थोड़े समय बाद आप चानेंगे कि वो स्थिति आपको इसलिए दी गई क्योंकि उसमें कुछ कारण और परमेशुर की इच्छा थी। विश्वास के मार्क पर चलते हुएं, बाद में आप सभी स्थितियों को समझेंगे। आए हम याकुब अध्या एक पद बारहा पर जाएं। धन्य कौन हैं। धन्य हैं वो मनुश्य जो परिक्षा में स्थिर रहता हैं। परिक्षा में स्थिर रहने का मतलब परिक्षा को सेहन करना और उस पर जैपाना है। धन्य हैं वो मनुश्य जो परिक्षा में स्थिर रहता हैं। क्योंकि वो खरा निकल कर जिवन का वो मुकुठ पाएगा जिसकी प्रतिग्या प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों से की हैं। जब किसे की परिक्षा हो तब वो यह न कहें कि मेरी परिक्षा परमेशुर की ओर से होती हैं। क्योंकि न तो बुरी बातों से परमेश्वर की परिक्षा हो सकते हैं और न वो किसी की परिक्षा आप करता हैं। परंतु प्रतेक व्यक्ति अपनी ही अभिलाशा से खीज कर और फस कर परिक्षा में परता हैं। फिर अभिलाशा कर्भवती होकर पाप को जनती है और पाप जब भढ़ जाता है तो मृत्य को उत्पन्न करता है वेक्ति जो परिक्षा में श्थिर रह सकता है वेक्ति जो परिक्षाओं में जय पास सकता है ऐसे लोग धन्य हैं जब वो परिक्षा में श्थिर रहता है तब वो जिवन का मुखट पाएगा जिसकी प्रतिग्या परमेशुर ने उन्हें दी है जो परमेशुर से फ्रेम करते हैं इसलिए हमें बिना चुके परिक्षाओं पर चैई पानी चाहिए है ना चाहे परिक्षा किसी भी प्रकार की यूँ न हो, जब आप उसे पास करें, तब आपको खुश होना चाहिए उधारन के लिए जा आप एक इंटर्व्यू पास करने पर खुश नहीं होते, परिक्षा में नाकाम होने पर आप दुखी होंगे आपका दिल तूट जाएगा इस संसार की तुछ परिक्षा में भी एसा ही है, लेकिन बाइबल में सोर के राज्य में प्रवेश करने की परिक्षा लिखी है चुंकि यह सोर के राज्य में जाने के लिए हमारे लिए परिक्षा है तो यदि हमें अबराहम की तरह परिक्षा दी जाए तो हमें उसमें पास होना चाहिए भलही यदि हमें वो परिक्षा दी जाए जो इशु के पास थी तो हमें उस पर जैपानी चाहिए इसके लिए हमारे पास थ्रुड़ विश्वास और बहुत अधिक सोर की आशा की चरुवत हैं। इसलिए भजन संगीता की लेखक और अबराहम ने परमेशुर से आग्रह पुर्वक प्राथना की। जब येशुने हमें प्रभु की प्राथना सिखाएं, तो उन्होंने कहा हमें परिक्षा में नला। इसके द्वारा उनका मतलब था किसी भी परिक्षा में बिना चुके हमें पास होने दें। मध्य अध्याइचे में उन्होंने सभी लोगों को जो पर्वेशुर पर विश्वास करते हैं यह प्राथना सिखाएं। चाहे हम किसी भी परिक्षा का सामना क्यूण न करें, हमें उन्हों सभी को पास करने में मदद कीजिए। आज हम किसी परिक्षा में होंगे। चाहे आज हम किसी परिक्षा में क्यूं न हो आजे हम विश्वास से पूरी तरह उस पर जैप आएं ताकि हम सियोन की संतान की रूप में सोर में शाही स्वागत प्राब्द कर सकें यदि हम सोर की महिमा भूल जाएं और यदि परमेश्वर का आभार और प्राइश्चित का अनुग्रह भूल जाएं तो हम पाप से संगती करके दूसरी बार परमेश्वर को कुरुष पर चड़ाएंगे हमें कभी भी ऐसा पाप नहीं करना चाहिए है ना हमारे सभी पापों को कौन सहन करेगा यशा यहां अध्याय तिरपन के अनुसार नभी ने प्रित्वी पर येश्व के आने के 700 वर्स पहले ही से कहा था कि येश्व किस पीड़ा से गुजरेंगे वो कुचला गया किस कारण वो कुचला गया हमारे अधरम के कामों के कारण हमारे अधरम के कामों के कारण वो कुछला गया वो हमारे ही अपराथों के कारण खायल किया गया जैसे आप यह सब देखते हैं यदि हम पाप करें तो कौन हमारे पापों को सहन करेगा जैसे भविशवानी दिखाती है जो पापों की मज़दूरी चुकाता है, वो हो वो शक्ष नहीं जो पाप करता है। बाइबल और नभी हमें बताते हैं कि वो हम हैं जो पाप करते हैं, लेकिन जो हमारे पापों के कारण दुख उठाते हैं, वो हमारे पिता और माता हैं। यशा यहां अध्याय तिरपन स्पस्थ रूप से हमें उनके बीच क्रियाशिल सनरचना दिखाती हैं, कि लोग जिन्हों ने पाप किया और पिता और माता जो अध्रिश्य दुनिया में उनके पाप से पेडित होते हैं। अभी से जाए हमारे साबने कोई भी परिक्षा क्यों न आएं, आईए हम पाप में न रहें। यदि हम पाप करें, तो हम एक बार फिर हमारे पर्मेशर को कुरूश पर चड़ाते हैं। हम कैसे ऐसी दिल तोड़ने वाली चीज़ को बार बार होने दे सकते हैं। नई वाचा के द्वारा हमारे पाप और अपराध पूरी तरह से निकल जाने और मिठ जाने चाहिए। आईए हम और अधिक पाप पेदा ना करने और नया पाप बनाने में शामिल नहों। यदि हम अब तक परिक्षा में थें, तो आईए हम वहो पराथना चड़ाए जो येशु ने हमें सिखाई। ताकि हम पूरी तरह से परिक्षा से बाहर निकल सकें। हमें परिक्षा में नला परन्तु बुराई से बचा। हमें बुराई को न पैचान कर और अधिक परिक्षा में तड़पना नहीं चाहिए। बलकि हमें आनंद से उन चीजों को करना चाहिए जिसकी परमेशुर ने हमें आग्या दिये। आईए हम सिखें कि कैसे अबराहम की तरह परिक्षाओ के विरुथ जीते और उस मार्क का पालन करें जिससे येशु ने एक नमूने की रूप में हमें दिखाया। येशु ने बाइबल के वचनों के अनुसार कार्य किया और उस थिती में भी उन्हें परमेशुर के वचन सिखाएं। भूख और दर्द के बाउजुद येशु ने गलत को जो कहते हुए फटकारा है शेतान दूर हो जा जो तुम परमेशुर की परिक्षा लेते हो। तुम प्रभु अपने परमेशुर को प्रणाम कर और केवल उसी की उबासना कर। हमें भी वैसे कहना चाहिएं जैसे उन्होंने कहा। इस युग में आए हम परिक्षा पर येशु की जय को मन में रखें और परिक्षा की विरुद अबराहम की जीत के द्रिश्य को मन में रखें और अनुग्रह पूर्वक रूप से महान विश्वास और आग्यकारिता से परमेशुर को प्रसन्न करने वाले मार्क पर चलें। परमेशुर किसे भी बुराई को पराजित करते हैं ताकि वो हमारे पास ना आ सकें। पायबल कहती है इस संसार के सद्रिश्य न बनो। तब हमें किस के सद्रिश्य होना चाहिए? हमें सिर्फ परमेशुर के सद्रिश्य होना चाहिए। आईए हम आज इस सबक को अपने मन की गहराई में रखें। मैं आपसे फिर कहता हूँ कि इस तरह आग्रह पुर्वक प्राथना करें, चाहे कोई भी परिक्षा क्यों न आए, हमें उसे पास करने दे और हमें परिक्षा में न ला, परिक्षाओं के कारण हमें पीछे न गिरने के लिए मदद कर, आशा करते हूँ कि आज के उपदेश के द्वारा आपने अथिक अनुगरे प्राप्त किया, मैं इसे समाप्त करना चाहूँगा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद,